भाई ये हुआ करती थी किसी समय रावण की सोने की लंका। आइए मेरे साथ में भाई, ये लो भाई, हम लोगों ने एंट्री ले ली है भाई रावण की लंका में जाने के लिए।
ये रावण की वही सोने की लंका है जिसको हनुमान जी ने जलाकर राख कर दिया था, जिसकी दीवारें हैं वो आज भी जली हुई हैं। तो ये है रावण का बाथ टब जिसके अंदर रावण नहाया करता। ये है रावण का सिंहासन जो कभी सोने का हुआ करता था। दोस्तों ये वही जगह है जहां पर रावण ने सीता माता को महल के अंदर किडनैप करके रखा था।
दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का फिर से श्रीलंका के एक नए एपिसोड में। और हमारी जो ये अभी सीरीज चल रही है ये श्रीलंका की सीरीज चल रही है। मैं हूं इस समय श्रीलंका के सिगिरिया गांव में मैं हूं यहाँ पे। और आज के इस वीडियो में भाई मैं आप लोगों को कुछ खास दिखाने वाला हूं। दोस्तों मेरा नाम मनीष है। दोस्तों अगर आप लोग वीडियो में नए हो तो वीडियो को लाइक करें। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं भाई रावण का नाम तो भाई सभी लोगों ने सुना है, रावण की सोने की लंका हुआ करती थी, उस जगह को हम देखने वाले हैं आज इस खास वीडियो में। खास मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि भाई रावण से जुड़ी हुई जो जगह है ना, इसलिए मैं खास बोल रहा हूँ। तो आप लोगों से ये बोलूंगा कि भाई वीडियो को ना पूरा देखें, बिल्कुल भी मिस नहीं करें, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बहुत कुछ देखने को मिलेगा। तो हम लोग उस जगह पे चल रहे हैं जिस जगह का नाम है द लोइन रॉक के नाम से उसको जानते हैं, पर हम लोग तो उसको सोने की लंका के नाम से ही जानते हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं रावण के सोने की लंका देखने के लिए सीधा द लोइन रॉक। तो यहाँ पे एक किराया सा है, वहां से हम लोग चलेंगे। इधर से रास्ता दिखाया हम लोगों को, और हम लोगों को पता कहाँ पे जाना है, हम लोगों को घूम के देखो उधर जाना है पूरा। यहाँ पे एक बड़ी सी चट्टान देख रहे हैं ना, ये बड़ी सी चट्टान, इस पे हमें जाना है और यहाँ से घूम के जाना है राइट। इधर आप ये जो मेरे पीछे एक तालाब देख रहे हैं ना, किसी टाइम पे इस तालाब के अंदर मगरमच्छ हुआ करते थे। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है इसके बारे में। अभी मैंने रावण की सोने की लंका को देखने के लिए जो टिकट लिया है ना, वो मिला है मेरे को चार हजार नौ सौ बीस रुपये का श्रीलंकन रुपीज में। ये टिकट है, कुछ इस तरीके का टिकट आता है इसका। तो चार हजार नौ सौ बीस रुपये का टिकट है भाई, काफ़ी महंगा टिकट है। और अब भाई हम लोग चलते हैं सीधा रावण की सोने की लंका देखने के लिए। अभी हम लोगों ने जो टिकट लिया था उसको यहाँ पे चेक किया गया था, ये एक चेक पोस्ट है। और अभी हम लोगों की एंट्री हो चुकी है भाई रावण की जो सोने की जो लंका है ना उस पर। और अभी देखो मैं एक पुल के ऊपर हूँ। यहाँ पे जो छोटी सी नदी है ना, इस नदी में कभी यहाँ पर मगरमच्छ रखे जाते थे। ये देखो जो मैंने आपको शुरू में दिखाया था ना, वहाँ पे ये छोटा सा पुल है, इसमें कभी मगरमच्छ रखे जाते थे। और यहाँ से हम लोगों को एंट्री लेनी है, ये जो सीढ़ियाँ है ना, इनसे हम लोगों को एंट्री लेनी है। तो चलिए हम लोग चलते हैं भाई रावण की सोने की लंका देखने के लिए।
आप ये जो मेरे पीछे देख रहे हैं ना, ये जो खंडर से आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं,
किसी समय पर जब रावण की सोने की लंका थी तो ये जो रावण के जो सैनिक थे उनके ये महल हुआ करते थे और बताया जाता है कि ये जो महल हैं ये भी उस समय सोने के हुआ करते थे। और आप लोगों को सामने एक बड़ा सा पर्वत दिखेगा, इसके ऊपर रावण रहता था। और बताया जाता है जब रावण सीता माता को किडनैप करके लाया था तो सबसे पहले इस महल के अंदर लाया था और सीता माता ने इस महल के अंदर रहने से मना कर दिया था। तो ये रावण की सोने की लंका वाला महल है, इसको अब हम लोग देखने के लिए चलेंगे, तो चलिए मेरे साथ में।
अभी मैं थोड़ा और अंदर आया हूँ ना, तो यहाँ पर देखो ये कुछ पानी के तालाब हैं, ये छोटे छोटे से कुंडे बना रखे हैं, हमारे वहाँ पे तो इनको पानी के टैंक ही बोलते हैं। तो ये देखो ये सारे पुराने ही हैं, रावण के ज़माने के ये सारे कुंडे हैं जितने भी बताया जाता है यहाँ पर। और ये वाटर गार्डन भी बोलते हैं इनको यहाँ पे। ये देख सकते हो यहाँ पे लोग साफ सफाई का काफ़ी ध्यान रखते हैं। इसके अंदर थोड़ा घास फूस है वो उगाया है। दोस्तों जो रावण था उसकी लंका में लाखों लोग रहते थे यहाँ पे। अब रावण कहाँ रहता था? रावण देखो वहां रहता था, वो रावण की सोने की लंका थी जहां पे रावण रहता था। और जो रावण की लंका में जो लोग रहते थे ना, वो देखो यहाँ पे रहते थे। उन लोगों के लिए यहाँ पे छोटे छोटे सोने के महल बनाए गए थे। ये ये जितने भी देख रहे हैं ना आप, ये जो अभी खंडर अवस्था में है, ये किसी जमाने में बताया जाता है कि भाई सोने के महल हुआ करते थे, जो अभी पत्थर में तब्दील हो गए हैं ये पूरे। ये देख रहे हैं ना आप, वहां तक देख रहे हो शुरुआत से लेकर और इधर तक आप देख रहे हो, ये पूरे छोटे छोटे रावण की लंका के महल हुआ करते थे। जो उसके सैनिक रहते थे ना रावण की लंका में, उनके ये महल हुआ करते थे। दोस्तों जो टेक्नोलॉजी है वो सालों से चली हुई आ रही है, बहुत सालों से चली हुई आ रही है। और अभी आप मेरे जो ये पीछे देख रहे हैं ना, ये रावण की लंका के समय के ये फवारे हैं और इनको चलाया जाता था। कोई उनकी पुरानी टेक्नोलॉजी थी, उसके माध्यम से इन फवारों को चलाया जाता था। और अभी आप देख सकते हो ये कुछ इस अवस्था में है, इनके अंदर पानी अभी भी है। और बताया जाता है कि कोई पुरानी टेक्नोलॉजी थी, हाइड्रोलिक टेक्नोलॉजी, तो उसके द्वारा ये फुहारे थे। जो जब रावण की लंका थी तो उस समय पे ये सब फुहारे चलते थे। और मुझे ऐसा लगता है कि जहां तक मैं मानता हूँ, शायद उस पर्वत के ऊपर जो रावण जहाँ पे रहता था तो वहां पे पानी का कोई बड़ा कुंड होगा, तो उसके अंदर से पानी आता होगा, तो जब प्रेशर बनता होगा पूरा, तब ये फुहारों के अंदर से पानी निकलता होगा। देख सकते हो पूरा। वैसे इसको फाउंटेन गार्डन बोला जाता है इस जगह को। कुछ इस तरीके का सीन है। और लगता है कि हम अभी आधे रास्ते में हम लोग शायद पहुंच गए हैं, तो देखते हैं चल के अगर कितनी दूर है। और यहाँ से जैसे जैसे हम रावण की जो लंका थी उसके जितने नजदीक जा रहे हैं ना, तो भाई ऐसा लग रहा है जैसे ये पर्वत हमारे तरफ आ रहा है। भाई कितना विशाल है ये, देख सकते हो काफ़ी बड़ा है ये पर्वत। दोस्तों हम लोग थोड़ा रावण के बारे में बात कर लेते हैं। रावण भगवान श्री राम का दुश्मन था, क्योंकि वो माता सीता को वहाँ से किडनैप करके लाया था। पर लेकिन ऐसा नहीं है, उसके अंदर कुछ ऐसे गुण थे, कुछ ऐसी अच्छी बातें थी, जैसा कि भाई वो एक महाविद्वान पंडित था, उसके पार उसके पास में बहुत सारा ज्ञान था और महाबलशाली था। और वो उसका जब शासनकाल था ना यहाँ पे, तो उसके शासनकाल में जो लंका थी वो पूरी सोने की लंका थी उस समय पर। और सबसे बड़ी बात, जो रावण था वो एक विद्वान पंडित था और भगवान शिव का वो सबसे बड़ा भक्त था। कहा जाता है कि भाई उससे बड़ा मतलब विद्वान पंडित कोई नहीं था। और एक बात और मैं बता देता हूँ आप लोगों को, रावण का विवाह हुआ था जो वो मंदोदरी से हुआ था और मंदोदरी शायद जोधपुर राजस्थान की रहने वाली थी। वहाँ पर भी शायद जहाँ उनका विवाह हुआ था ना, तो वहाँ पर अभी भी वो जगह है और वहाँ पर रावण की लोग पूजा भी करते हैं। मंडोर गार्डन के नाम से वो जगह है राजस्थान में। यहाँ पे ना देखो दो बड़े बड़े पत्थर लगा रखे हैं यहाँ पे। ये शायद मुझे ऐसा लगता है कि रावण की लंका में जाने के लिए रास्ता था ना, यार काफ़ी छोटा रास्ता है। रावण के सर तो अड़ जाते होंगे इसमें। काफ़ी छोटा रास्ता, दो बड़े बड़े पत्थर हैं। और ये जो पत्थर है ना भाई, ग्रेनाइट की चट्टान है दोनों। ओके चलते हैं, देखते हैं भाई। काफ़ी पतला सा रास्ता है, सुकड़ा सा। ये देखो, ये सुकड़ा सा रास्ता है जाने के लिए। कुछ सीढ़ियां हैं, इधर से आओगे तो ऐसा दिखाई देगा। वो सही बताऊँ ना तो भाई देखो यहाँ पे ना मौसम है वो अभी ठंडा है, तो बाकी यहाँ पे ना जो हम लोग सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो भाई सांस तो फूलने लगती है। रास्ता घुमा घुमा के अगर आप आते हो ना तो यहाँ पानी जरूर लेकर आए। हम लोग भाई थोड़ा ही पानी लेकर आए, हम तो करीब आधा लीटर हम लोगों के पास में यहाँ पे पानी है। यहाँ पे ना भाई हवा ना वो काफ़ी तेज़ है। और ये जो आप लोहे की सीढ़ी देख रहे हैं ना, इससे हम लोग ऊपर जाना है। देखो इन सीढ़ियों से होकर हमें जाना पड़ेगा। ये पहाड़ की आप बगल में ये सीढ़ी देख रहे हैं ना, काफ़ी खतरनाक होने वाला है भाई ये ट्रिप। भाई रावण का मामला है, रावण की लंका में जाना है तो इतना जोखिम तो उठाना पड़ेगा। और मैं इस जोखिम को उठाने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ भाई। आओ मेरे साथ में चलते हैं भाई रावण की लंका देखने के लिए। काफ़ी दूर आ गए हम लोग और यहाँ पे हवा है ना वो काफ़ी तेज़ चल रही है। मधुमक्खियों की मक्खी है जो उनकी आवाज़ भी ज़्यादा है और हवा भी काफ़ी तेज़ है और सांस है वो फूलने लग गई है। कोई नहीं होता है। ये देखो भाई काफ़ी खतरनाक है। और यहाँ देखो, यहाँ पे भी ये छोटे छोटे से ये स्थान बना रखे हैं ना, तो ये कभी महल हुआ करते थे छोटे छोटे, जो रावण की लंका में लोग रहते थे उनके महल हुआ करते थे ये, और ये सब सोने के हुआ करते थे उस समय पर। तो चलिए यहाँ से चलते हैं। हवा है वो काफ़ी ज़्यादा है, थोड़ा सा आप लोगों को आवाज़ में डिस्टर्ब हो सकता है। दोस्तों आप मेरे पीछे ये जो बड़ी सी चट्टान देख रहे हैं ना भाई, ये हुआ करती थी किसी समय रावण की सोने की लंका। और यहाँ पे अगर आप देखोगे ना, जो इसका मेन एंट्रेंस गेट है ना, यहाँ पर दो बड़े बड़े पंजे इन्होंने यहाँ पे डिजाइन कर रखे हैं। और इसके अंदर से हम लोगों को जो ये सीढ़ी दिख रही है ना, इन सीढ़ियों के माध्यम से हमें इस पर्वत के ऊपर जो रावण की लंका जहाँ पे हुआ करती थी, रावण का जो सोने का महल हुआ करता था, वहां पे हम लोगों को इस गेट से होकर और ये जो सीढ़ी दिख रही है ना, इनसे भी हमें ऊपर जाना है। काफी खतरनाक लग रहा है भाई, देखोगे ना तो लोग बीच में से जा रहे हैं, वहां पे रुक रहे हैं। और इसकी यार बनावट देखो, ये किसी जमाने में बताया जाता है कि भाई ये जो पूरा पर्वत था ना भाई, ये सोने का हुआ करता था। देख सकते हो भाई ये रावण की लंका है। और अगर आप लोगों को एक बात बताऊं, यहाँ पर अगर आप लोगों को साउंड सुनाई दे रहा होगा ना, तो यहाँ पे ना मक्खी है बहुत ज्यादा, और मैं हाथ भी कर रहा हूँ तो भाई कहीं मतलब वो काट नहीं ले, बड़ी बड़ी मक्खियां हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं रावण की लंका देखने के लिए। यहाँ से हम लोगों को चलना है भाई। देखो ये भाई, देखो इस गेट की ना लुकिंग देखो, इसका डिजाइन देखो भाई, काफी खतरनाक है। तो चलते हैं हम लोग। तो आइए मेरे साथ में भाई, पहली बार मैं भी सोने की लंका थी जो रावण की, उसको पहली बार हकीकत में मैं देखने वाला हूँ। तो इसके साथ में हम लोग चलते हैं अंदर, आइए मेरे साथ में। ये लो भाई, हम लोगों ने एंट्री ले ली है भाई रावण की लंका में जाने के लिए। ये देखो भाई, ये सीढ़ी बना रखी है यहाँ पे, और कुछ दीवार है बना रखी है जो, ये तो शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सब बाद में बनाई गई है, ये जो <clears throat> दीवार वगैरह है, ये जो सीढ़ियाँ हैं। यहाँ से देखो भाई, पहाड़ देखो आप, ये पूरा ग्रेनाइट का पहाड़ है, किसी समय सोने का हुआ करता था ऐसा बताते हैं। इधर से हमें चलना भाई। सीढ़ियों से जब हम लोग आधे रास्ते पे आए ना, तो सांस है वो फूलने लगे हैं देखो। और यहाँ से भाई ये दृश्य देखो भाई, एकदम ब्यूटीफुल दृश्य है। ये देखो क्या नज़ारा है, चारों तरफ जंगल से घिरा हुआ है, काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है। और वहाँ दूर एक झील भी है, अब झील का नाम मुझे पता नहीं कौन सी है। और ये सामने एक पर्वत और है, इधर चलना है। सीढ़ी कितनी खतरनाक है ये देखो। पहले यहाँ पे देखो ये छोटी छोटी सी ना ये सीढ़ियाँ थी जिनको, जिन पे रेलिंग लग रही थी तो और लोग पकड़ के चढ़ते थे शायद। अभी ये स्टील वाली लोहे की जो सीढ़ी यहाँ पे लगा रखी है, काफ़ी खतरनाक है यार।
ये मान के चलो सावधानी हटी दुर्घटना घटी। बहुत ही डेंजर है, नीचे तो आप देख ही सकते हो। ऐसा ही मैं जो हरिहर का किला ना वहाँ पर भी गया था, तो वहाँ पे भी कुछ इसी तरीके का नज़ारा है, पर वहाँ पर ये नहीं थी, वहाँ पे बिल्कुल सिंपल था। और आगे हैं भाई यहाँ रास्ते पे, ऊपर भी सीढ़ियाँ हैं, इधर से देखो काफ़ी खतरनाक है यार। रावण कैसा आता होगा, हट गया। दोस्तों अभी हम लोग बिल्कुल ऊपर में आ गए हैं और अभी आपका स्वागत है भाई रावण की जो सोने की लंका थी उसमें भाई हम लोग चलते हैं, इसके बिल्कुल टॉप के ऊपर हम लोग चलते हैं। नज़ारा देखो भाई वास्तव में, और मेरी जो सांस है ना वो फूलने लग गई है। ये देखो ये छोटा सा कुंडा है बना रखा इधर। यहाँ पे आप देखोगे ना तो ये जो ईंटें हैं ना ये काफ़ी पुरानी है यार, और ये ईंट है जो ये उसकी नहीं है, ये पत्थर की ईंटें हैं। जैसे मार्बल होता है ना उसकी छोटी छोटी टाइल्स होती हैं, ये वो टाइल्स हैं, ये लाल वाला मार्बल है उसकी टाइल्स हैं ये। ये देखो भाई अभी हम लोग इस जगह के बिल्कुल टॉप पर हैं जिसको द लोइन रॉक और रावण की सोने की लंका बोला जाता है, उसके बिल्कुल हम लोग टॉप पर हैं। ये देखो यहाँ हुआ करता था कभी रावण का सोने की लंका। और इसके बारे में एक कहानी और है, उसे भी मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा, थोड़ा सा रिलैक्स करने के बाद में उसको मैं बताऊंगा आपको। दोस्तों ये हुआ करती थी कभी रावण की सोने की लंका, जहां पर रावण रहा करता था। तो ये इसका ऊपर का जो बिल्कुल टॉप है ना, ये वो टॉप है। और यहाँ पे उस समय ये बताते हैं कि भाई ये सोने का हुआ करता था रावण के ज़माने में। अभी हम लोगों को उधर भी चलना है दूसरे साइड में। और यहाँ पे आप देखोगे तो आपको यहाँ पे ना छोटे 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 ये महल बना रखे हैं यहाँ पे। तो ये उस समय सोने के हुआ करते थे। और इसकी जो कहानी है ना, असली कहानी, उसको भी मैं बताऊंगा आप लोगों को, इसको किसने बनवाया था और कब बनवाया था, तो वो भी हम थोड़ा जानेंगे। अभी देखो यहाँ पे ना हवा है वो बहुत ज़्यादा चल रही है। ये देखो अभी हम इसका ना थोड़ा सा एक बार नज़ारा देख लेते हैं। यहाँ पे जो ये अलग अलग महल बना रखे हैं ना, इनका हम थोड़ा सा जायजा ले लेते हैं और फिर हम आप लोगों को इसकी कहानी के बारे में, जो असली कहानी उसके बारे में बताएंगे। ये देखो ये क्या चीज़ है, अच्छा, ये शायद रावण का बाथ टब था शायद। ये ये जो देख रहे हैं ना आप, ये इसमें रावण नहाया करता था। और यहाँ पे ना छोटे छोटे मार्किंग भी कर रखे हैं, पर उनके ऊपर जो डिटेल थी ना वो अभी मिट चुकी है। ये देखो, ये भाई पूरी सोने की लंका हुआ करती थी, छोटे छोटे महल हैं। और इसके चारों तरफ आप देख रहे हैं ना, ये पूरा जंगल है। जंगल के बीचों बीच में ये पूरा माउंटेन बना हुआ है, पर्वत बना हुआ है। ये देखो, ये सब रावण के ज़माने का बताया जाता है। दोस्तों, जो ये लोइन रॉक है जिसको हम लोग रावण की सोने की लंका के नाम से जानते हैं, तो इसके बारे में कुछ कहानी ऐसी भी है कि बताया जाता है कि भाई कूड़ वंश के एक राजा थे जिनका नाम था धातुसेन। उन्होंने उन्होंने एक उनका एक सौतेला बेटा था जिसका नाम था राजा कश्यप। बताया जाता है कि भाई राजा कश्यप ने यहाँ पर चार सौ तिहत्तर ईस्वी से चार सौ पचानवे ईस्वी तक उन्होंने इस पर राज किया था। और उन्होंने जो राजा धातुसेन था उसको मतलब दीवार के अंदर जिंदा चुनवा दिया था। और जो धातुसेन था उसका जो असली बेटा था जिसका नाम था मोगल गाना, तो उसको भी उसने बंदी बना लिया था राजा कश्यप ने, और फिर इसके ऊपर उसने शासन किया था। उसके बाद में जो राजा धतुसेन का जो लड़का था जिसका नाम था मोगल गाना, उसने क्या किया, वो भारत चला गया और फिर दोबारा बदले की भावना से आया और उसने राजा कश्यप के साथ में जब युद्ध किया था, राजा कश्यप जब मोगल गाना से हार गया था तो राजा कश्यप ने क्या किया, अपनी खुद की तलवार निकाली और अपने आप को उसने आ, मतलब अपनी खुद की तलवार से उसने अपनी आत्महत्या कर ली। उसके बाद में ये सब कुछ मोगल गाना का हो गया। उसके बाद में मोगल गाना ने ये सब कुछ छोड़ दिया और वो भी चला गया यहाँ से। ये आप जो मेरे पीछे जगह देख रहे हैं ना, ये भाई बताया जाता है कि भाई जो रावण था उसके नहाने की जगह थी, तो यानी कि बोले तो भाई रावण का बाथ टब था ये। ये देखिए काफ़ी बड़ा है ये, और इसके अंदर अभी भी पानी है। ये देखो, ये इसमें रावण नहाता था, देख सकते हो भाई। और यहाँ पे देखो ये हनुमान जी, और यहाँ पे ना हवा है ना वो काफ़ी तेज़ चल रही है। और इसमें देखो वहाँ पर सीढ़ियाँ भी हैं ऊपर जाने के लिए। बंदर केला छीन लाया भाई, ये देखो अंग्रेज के हाथ से उसने केले ले लिए। और अभी हम लोग चलते हैं इसके दूसरी साइड में, वहाँ पर भी कुछ जगह है देखने के लिए। अगर वहाँ पर भी हमें रावण से जुड़ी हुई कुछ चीज़ें मिलेंगी, कुछ बातें मिलेंगी और कुछ जगह मिलेगी तो हम आप लोगों को ज़रूर दिखाएंगे। यहाँ पर भी छोटे छोटे से जो महल हैं वो बने हुए हैं। और सबसे बड़ी बात देखो यहाँ पे ना इसका काम चल रहा है भाई। देखो यहाँ पे ये लोग ईंट काट कर यहाँ पे लगा रहे हैं। और यहाँ से देख रहे हैं हम भाई काफ़ी सुंदर नज़ारा। यहाँ पे देखो ये चारों तरफ इसका जंगल है और यहाँ देखो ये एक झील है जिसमें कमल के फूल खिल रहे हैं और व्यू पॉइंट भी है यहाँ पे ना। और हवा इतनी तेज़ है कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकता। आप लोग देख सकते हो काफ़ी मतलब हवा है जो काफ़ी तेज़ चल रही है, बहुत तेज़ चल रही है भाई हवा ना। और ये देखो यहाँ से हम लोग आए भाई नीचे से, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ये एक रास्ता बना हुआ है, यहाँ से हम लोग आए हैं भाई। काफ़ी शोर है, काफ़ी हवा है, तो मेरी आवाज़ भी आप लोगों को थोड़ी सी कम आएगी। ये इधर पार्किंग है, इधर से हम लोग आए हैं। ये भाई देखो काफ़ी ऊंचाई पे हम लोग हैं, देखो इतनी ऊपर हैं हम लोग। ये जो आप यहाँ पर एक सीट देख रहे हैं ना, एक गद्दी देख रहे हैं, बताया जाता है कि भाई कोई तो कहता है कि भाई ये रावण की गद्दी थी तो रावण यहाँ से बैठ के मतलब लोगों की जो फरियाद थी उसको सुना करते थे, या फिर बताया जाता है कि भाई ये जो यहाँ के राजा कश्यप थे ना भाई उसकी गद्दी है। तो हो सकता है भाई ये या तो रावण की हो या फिर राजा कश्यप की हो, या फिर इनमें से किसी की भी नहीं हो सकती, क्योंकि मैं इस बात को भाई पुष्टि नहीं करता कि भाई ये उन दोनों की गद्दी है। पर लेकिन यहाँ पर ना ये बना रखी है और इसके ऊपर लिखा हुआ है कि भाई इसके ऊपर बैठने का अलाउड नहीं है। और देखने में भी वैसे काफ़ी पुरानी लग रही है। एक बड़ी सी जो चट्टान है ना उसको काट कर इसको बनाया गया है। और इसमें शायद यहाँ पे जो ये आपको दो होल दिख रहे हैं ना, ये गड्ढे, इधर भी और इधर भी, शायद इसमें यहाँ पे ना वो सिंहासन या मतलब छतरी के छाया करने के लिए कुछ उस समय का सिस्टम होगा यहाँ पे। तो आप कमेंट करके आप बताइए कि भाई आप लोगों के हिसाब से ये क्या था। अभी हम लोग इस महल को देखने के बाद में यहाँ से वापस जा रहे हैं, तो रास्ते में भी कुछ जगह आती हैं तो उनको भी देखेंगे, क्योंकि जो एग्जिट पॉइंट है वो अलग जगह से है। वहाँ पे देखते हैं हम लोगों को देखने के लिए क्या मिलता है। यहाँ से देखो भाई ये जो सीढ़ी है ना, इनका दृश्य देखो काफ़ी डेंजर है भाई, काफ़ी खतरनाक है। अगर थोड़ा सा भी चूक हो जाए ना तो भाई उसके नीचे जाएगा सीधा। और अभी हम लोग क्या है कि हम लोग है ना जो ये the loin rock से आ, जा रहे हैं वापस, रावण की जो सोने की लंका है उससे हम लोग वापस जा रहे हैं। दोस्तों एक बात मैं बताऊं आप लोगों को, अपने जो इंडिया के जो लोग हैं ना वो रावण के बारे में ऐसा सोचते हैं कि भाई कि रावण एक बुरा आदमी था, बहुत मतलब राक्षस के रूप में रावण को जानते हैं अपने इंडिया के लोग। पर यहाँ के जो लोग हैं ना श्रीलंका के, वो रावण की पूजा करते हैं, वो उसको एक भगवान मानते हैं। और एक बात भी बताऊं मैं, रावण एक भाई विद्वान ज्ञानी पंडित था भाई, महाज्ञान था उसको, बहुत ज्ञान था, और वो भगवान शिव का परम भक्त था भाई। तो चलिए अब हम लोग चलेंगे यहाँ से दूसरी साइड में हम लोग चलेंगे जहाँ से हम लोग को बाहर जाना है। और अभी हम लोग देखो यहाँ पे आ गए हैं, और ये जो आप देख रहे हैं ना भाई, हम लोग देखो पूरा ऊपर से नीचे आ गए हैं, बाकी खतरनाक है पूरा। तो चलिए हम लोग वापस चलते हैं और फिर देखते हैं आगे हमें क्या मिलता है। ये देखो भाई दोस्तों, अभी हम लोग जब यहाँ से बाहर जा रहे हैं ना, तो भाई हम लोगों को बाहर जाने के लिए देखो कुछ ऐसा रास्ता बना रखा है, मैं दिखाता हूँ। काफ़ी मतलब खतरा भरा है रास्ता है। देखो ये देखो कुछ ऐसा रास्ता है, और ये एक सपोर्ट के लिए ना एक वैसे ये लोहे की जो रेलिंग है ना वो लगा रखी है, कुछ ऐसा रास्ता है, देख सकते हो आप। ये जो दीवार है ना इसको काट कर यहाँ पे ना सीढ़ियाँ बना रखी हैं। और बाकी हम लोग आगे हैं, देखो यहाँ पे बाहर जाने के लिए हम आगे हैं। यहाँ से देखो कुछ ऐसा रास्ता है, देख सकते हो। आओ इधर से हम लोगों को बाहर जाना है। और यहाँ पे तो एक मतलब ऐसा ही रास्ता बना रखा है जैसे अपनी दीवार होती है ना चिन्हने के बाद में, ऐसा रास्ता बना रखा है। काफ़ी अलग अलग जगह है, अलग अलग रास्ता बना रखा है, सेफ्टी के लिए सब ये बनाया इन लोगों ने। इसका नज़ारा देखो भाई, काफ़ी ब्यूटीफुल है और भाई ख़तरनाक भी है। दोस्तों आखिर में हम लोग जो रावण की लंका थी, जैसा बताया जाता है सोने की थी, उसको देखने के बाद में हम लोग हैं जो बिल्कुल बाहर आ गए हैं। और भाई देखने के मतलब दो घंटे में आप पूरा देख सकते हो, पीछे देख सकते हो, हम वहाँ से आए हैं ऊपर से बिल्कुल नीचे आ गए हैं। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं, मिलेंगे आप लोगों से अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को हमारी तरफ से जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखेगा और वीडियो को लाइक, शेयर और इसके बारे में कमेंट ज़रूर कीजिएगा।